आज की वीडियो में हम एक ऐसे drip के बारे में बात करने वाले हैं जो कि जब भी हमारी बॉडी में weakness या फिर कमजोरी हो जाती है तो उस समय चढ़ाया जाता है। और देखिए, इससे पहले हम एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं जिसमें हमने जाना था कि कौन सा iv fluid किस काम आता है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से उसे देख सकते हैं। देखिए, weakness या पानी की कमी को पूरा करने के लिए जो drip यूज़ किया जाता है उससे हम DNS कहते हैं। इसकी फुल फॉर्म होती है डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन और इसे हम आम भाषा में ग्लूकोज की बोतल भी बोल देते हैं। देखिए, इसके हंड्रेड एम एल सोल्यूशन में zero point nine percent N A C L and five gram dextrose होता है। डेक्सट्रोज को हम शुगर या फिर ग्लूकोज भी कहते हैं। देखिए, इसमें जो एन ए सी एल का सॉल्यूशन पाया जाता है उससे पेशेंट में पानी की कमी पूरी हो जाती है और डेक्सट्रोज से पेशेंट को एनर्जी मिल जाती है। साथ में हम यह भी जान लेते हैं कि इसका यूज़ कब कब किया जाता है। तो नंबर वन डिहाइड्रेशन, यानी कि जब भी हमारी बॉडी में पानी की कमी हो जाती है, चाहे वो उल्टी के कारण हो, चाहे वो डायरिया के कारण हो या फिर किसी और वजह से हमारी बॉडी में यदि पानी की कमी हो जाती है तो उस समय DNS चढ़ाया जाता है। नंबर टू हाइपोग्लाइसीमिया, यानी कि जब भी हमारे ब्लड में ग्लूकोज का लेवल कम हो जाता है या फिर ग्लूकोज की वैल्यू कम हो जाती है तब हम इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा patient is not able to drink enough liquid, यानी कि ऐसे पेशेंट जो कि लिक्विड नहीं ले पाते किसी कारण से, तो उन्हें भी DNS चढ़ाया जाता है। तो इस तरह से पेशेंट में पानी की कमी को पूरा किया जाता है और यदि उनमें ग्लूकोज की कमी होती है तो उसके द्वारा पूरी की जाती है। और यदि किसी पेशेंट में लंबे समय से कमजोरी रहती है तो उस समय भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं इसमें ग्लूकोज होता है और ग्लूकोज हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है, तो इसे देने से पेशेंट में कुछ एनर्जी आ जाती है। साथ में हम इसकी डोज भी जान लेते हैं। देखिए, इसकी तीन से चार बोतल 24 घंटे के अंदर यूज़ की जा सकती है। अब बात करते हैं इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन की, यानी कि किन किन पेशेंट को ये यूज़ नहीं करना चाहिए। तो नंबर वन, ऐसे पेशेंट जिन्हें डायबिटीज़ होता है, यानी कि इन्हें शुगर होता है, तो उन्हें ये यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें पहले से शुगर होता है। यदि हम इन्हें डायबिटीज़ वाले पेशेंट को चढ़ा देंगे तो उनकी शुगर और ज़्यादा बढ़ जाएगी। और इसके अलावा ऐसे पेशेंट जिन्हें हार्ट की प्रॉब्लम रहती है या फिर ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम रहती है तो उन्हें भी ये नहीं चढ़ाया जाता, क्योंकि आप जानते हैं इसमें सोडियम रहता है और सोडियम हमारे ब्लड प्रेशर को इंक्रीज़ कर देता है। तो ये आपके डॉक्टर डिसाइड करते हैं कि ये किसे चढ़ानी चाहिए और किसे नहीं चढ़ानी चाहिए। और यदि किसी पेशेंट में ज़्यादा कमजोरी रहती है तो उस कंडीशन में हम drip में मल्टीविटामिन को भी मिला सकते हैं। यह मल्टीविटामिन आपको इंजेक्शन फॉर्म में मिल जाता है। ये कई सारे नाम से मार्केट में मिल जाता है, जैसे कि एल्डरविट, वेलविट, श्रीविट आदि, जिसे सिंपली iv fluid में मिला दिया जाता है। तो DNS को ही हम ज़्यादा कमजोरी होने पर या शरीर में ग्लूकोज की मात्रा कम हो जाने पर यूज़ करते हैं। इसके अलावा iv fluid कैसे लगाया जाता है या फिर drip कैसे लगाई जाती है, उस पर हम जल्द ही वीडियो अपलोड करेंगे। Thank you very much.